Friend, how you can create new user account on your Windows 10 operating system. तो फ्रेंड, अगर आप एक अपने कंप्यूटर में एक New User Account बनाना चाहते हैं और आपको पता नहीं है कि आप कैसे आप New User Account क्रिएट करेंगे, तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। और उसके लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा फ्रेंड, तो जैसे कि मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आपको सबसे पहले अपने कंप्यूटर लॉगिन में आ जाना है और अकाउंट को लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पर एक स्टार्ट का बटन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो जब आप यहाँ पर स्टार्ट के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग का बटन मिल जाएगा, आपको उस सेटिंग के बटन पर क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आपको यहाँ पर कुछ इस तरह से इंटरफेस दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको विंडोज सेटिंग मिल जाएगी, जिसमें आपको सिर्फ यहाँ पर अकाउंट का एक ऑप्शन मिलेगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। तो इस अकाउंट के ऑप्शन पर आप क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस खुलेगा। तो जैसे कि मैं बात करूँ, यहाँ पर एक User Account बना हुआ है जो कि यहाँ पर मेरे नाम से है। तो ये जो अकाउंट आपको दिख जाएगा ये लोकल अकाउंट, ये एडमिनिस्ट्रेटर अकाउंट है जो मेन अकाउंट होता है। तो अगर आप फ्रेंड यहाँ पर अगर जैसे एग्जांपल में बात करूँ, यहाँ पर आपके कोई आपके अलावा भी यहाँ पर इसी कंप्यूटर में काम करता है दूसरा पर्सन, तो आप चाहते हैं उसके लिए कोई न्यू अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं, तो वो आप कैसे करेंगे, वो उसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर एक फैमिली एंड अदर यूजर का ऑप्शन मिल जाएगा, तो उसको आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ से आपको अकाउंट क्रिएट करने के लिए मांगेगा, तो जैसे कि आप अकाउंट किसी अदर पर्सन के लिए यूज़ कर रहे हैं, तो जैसे आपके फैमिली मेम्बर में है कोई या चाइल्ड के लिए यूज़ कर रहे हैं, बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको यहाँ पर साइन इन का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आप किसी दूसरे व्यक्ति के लिए यहाँ पर बनाना चाह रहे हैं अकाउंट, तो उसके लिए यहाँ पर आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिल जाएगा add someone else to this PC, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इस अकाउंट पर क्लिक करना है। तो फ्रेंड आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से यहाँ पर खुल जाएगा। लेकिन फ्रेंड यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, कई बार क्या होता है, यहाँ पर आपको माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट लॉगिन करने के लिए मांगेगा और आपने वहाँ पर अपना अकाउंट क्रिएट कर रखा है तो वहाँ पर आपको साइन इन कर लेना है उस अकाउंट से, जो भी आपकी ईमेल आईडी है। और अगर आप चाहते हैं कि अपने ईमेल आईडी यूज नहीं करना चाहते हैं तो विदाउट ईमेल आईडी के अकाउंट क्रिएट किए ही आप यहाँ पर User Account बनाना चाहते हैं तो आपको स्किप करके चले जाइए। तो यहाँ पर इस तरह से अभी मैंने सपोज कर रखा है, तो यहाँ पर आपको डायरेक्ट मैं क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पर इस तरह से खुल जा रहा है। तो फ्रेंड ये प्रोसेस पूरा करने के बाद आपको इस तरह से यहाँ पर जो इंटरफेस दिखाई दे रहा है, इसमें आपको सबसे पहले आपका यूजर नेम मांगेगा। तो एग्जाम्पल हम यूजर टू के लिए यहाँ पर एक अकाउंट बना रहे हैं, सेकंड अपने यूजर के लिए, तो यहाँ पर आप एग्जाम्पल यूजर टू दे सकते हैं या आप कुछ और लिख सकते हैं। तो फ्रेंड तो मैं जैसे यहाँ पर डाल दे रहा हूँ सेकेंड यूजर, तो आप इस तरह से यहाँ पर लिख सकते हैं, जिसके लिए आप बनाएंगे उसका नाम देना है आपको यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर आपको पासवर्ड दे देना है। तो एग्जाम्पल के लिए मैं बहुत ही सिंपल पासवर्ड दे दे रहा हूँ यहाँ पर एक दो तीन चार, ठीक है फ्रेंड। तो ऐसे ही यहाँ पर मैं एक दो तीन चार सेम पासवर्ड आपको दोनों में यहाँ पर दे देना है ऊपर नीचे की तरफ। और नीचे की तरफ आपको कुछ यहाँ पर in case your forget your password, तो यहाँ पर ये ऑप्शन मिल जाता है। साथ ही यहाँ पर आपको सिक्योरिटी क्वेश्चन मिल जाएंगे कुछ, तो आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है क्या रखना चाहते हैं, तो यहाँ पर कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो एग्जाम्पल यहाँ पर मैं ये ले ले रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको जैसे दिखाई दे रहा है what was your first pet name, तो ठीक यहाँ पर जो भी आप कुछ डिटेल देना चाहें आप अपने हिसाब से यहाँ पर क्वेश्चन सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं दे दे रहा हूँ, तो एग्जाम्पल के मैंने यहाँ पर डाल दिया है। ऐसे ही आपको सेकंड सिक्योरिटी क्वेश्चन को सिलेक्ट कर लेना है जो भी आप चाहते हैं। तो यहाँ भी मैंने तो आपको जो याद रहे वही चीज़ आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिए, उस हिसाब से ही डिटेल भर दीजिए और उस तरह से यहाँ पर आपको इस तरह से डिटेल डाल देनी है। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर डिटेल फिल कर दी है, एग्जांपल के लिए मैंने ऐसे बता दिया है। आप जो चाहे वो अपना सिक्योरिटी क्वेश्चन ले सकते हैं, उसके अनुसार भर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद फ्रेंड यहाँ पर आपको क्या करेंगे, आपका जो अकाउंट है वो क्रिएट हो जाएगा। तो उसके बाद आपको यहाँ पर ये दिख जाएगा जो अकाउंट यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। तो यहाँ पर लोकल अकाउंट भी लिख कर आ रहा है, तो सेकंड यूजर अकाउंट। उसके बाद फ्रेंड आपको क्या करना है, यहाँ पर इसको इस तरह से ऊपर की तरफ यहाँ पर क्लोज कर देना है। और क्लोज करने के बाद फ्रेंड आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर आपको फिर से अपने स्टार्ट बटन पर आना है। और स्टार्ट बटन पर जब आएंगे तो आपको यहाँ पर जो अकाउंट पहले से ही लॉगिन है यहाँ पर इस तरह से आपको दिख जाएगा। तो आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो आपने अकाउंट क्रिएट किया है वो आपको यहाँ पर इस तरह से दिख जाएगा। और ये जो अकाउंट है यहाँ पर हम इसे अब साइन इन करेंगे। तो उसके लिए आपसे सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको साइन आउट पर क्लिक करना है। यहाँ पर साइन आउट कर देंगे तो यहाँ पर मैं साइन आउट कर देता हूँ और इस तरह से आपका यहाँ पर अकाउंट दिखाया जाएगा। तो ये सेकंड यूजर अकाउंट है, तो मैं सबसे पहले यहाँ पर साइन आउट कर देता हूँ। इस तरह से जब आप साइन आउट करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। उसको क्लिक करने के लिए यहाँ पर आपको साइड में दो अकाउंट दे रहे होंगे। तो ये जो मेन अकाउंट आपको एडमिनिस्ट्रेशन अकाउंट दिख जाएगा, जो हमने अभी अकाउंट क्रिएट किया है वो सेकंड यूजर अकाउंट आपको यहाँ पर दिख जाएगा। तो इस पर हम लॉगिन करने के लिए सबसे हम पहले क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो हमने पासवर्ड यूज़ किया है वो पासवर्ड डाल देंगे। पासवर्ड डालने के बाद मैं यहाँ लॉगिन कर ले रहा हूँ। लॉगिन करने पर आपको फर्स्ट टाइम इस तरह से मांगेगा। तो ये वन टाइम एक्टिविटी होती है जहाँ पर आपका सिस्टम रेडी हो जाएगा। यहाँ पर फ्यू टाइम लगेगा आपका। तो उसके बाद यहाँ पर आपका अकाउंट रेडी हो जाएगा, जो भी यूजर अकाउंट हमने बनाया है सेकंड अकाउंट। तो उसके लिए यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है। तो यहाँ पर जो कि सेटिंग होती है, यहाँ पर पूरा सेटअप ले लेगा आपका ये फ्यू टाइम में। और इस तरह से आपको जब खुलेगा तो आप यहाँ पर कुछ परमिशन के लिए यहाँ पर मांगेगा। तो choose privacy setting for your device, तो ये लिखा आएगा आपको जो जो यहाँ पर एक्टिव रखनी है। तो यहाँ पर मुझे कोई भी ऑनलाइन में अपना शेयर नहीं करना है माइक्रोसॉफ्ट के साथ, तो मैं यहाँ पर इसे सबको नो कर देता हूँ और यहाँ पर मैं एक्सेप्ट कर देता हूँ। एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पर आपको कुछ दिख जाएगा, कंप्लीट सेटअप का ऑप्शन आ जाएगा। तो आपको इस पर क्लिक कर देना है और कंटिन्यू कर देना है। और इस तरह से कंटिन्यू करने के बाद बाकी मैं यहाँ पर क्लोज कर देता हूँ और साइड में से क्लोज। तो फ्रेंड यहाँ पर आपका new user and guest account बन चुका है। और तो इसको दोबारा से हम चेक करने के लिए किस तरह से आप चेक करेंगे आपको अकाउंट बनाया, तो उसके लिए आपको यहाँ पर स्टार्ट बटन दिख जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको ये आइकन दिख जाएगा। तो यहाँ पर आपका जो सेकंड यूजर अकाउंट क्रिएट किया है वो आपको इस तरह से दिख जाएगा, सेकंड यूजर, ठीक है फ्रेंड। अगर आप यहाँ पर लॉग आउट करना चाहते हैं इसे, तो यहाँ पर आपको सेकंड अकाउंट में जाना है। तो यहाँ पर आपको मेन अकाउंट दिख जाएगा इस तरह से, और यहाँ साइन आउट का भी ऑप्शन मिल जाएगा। तो आप साइन आउट पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो आपका मेन अकाउंट ये रहा और इसके बाद आपको सेकंड यूजर अकाउंट ये रहा। तो आपको जब सेकंड यूजर में अकाउंट में क्लिक करना है तो यहाँ पर आप पासवर्ड आकर आप लॉगिन आसानी से कर सकते हैं, सेम टू सेम।
ठीक है फ्रेंड, आपको सेम पासवर्ड डाल देना है जो भी आपका पासवर्ड है। तो इस तरह से आपको लॉगिन कर लेना है और इसी तरह से लॉगिन हो जाएगा। तो ये अकाउंट लगभग आपका कंप्लीट हो गया है। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को एंजॉय कीजिए और अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं हम एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।